सबसे पहले आज किस लेक्चर के इंदर हम बात करेंगे थीम क्या होता है थीम बेसिकली एक प्री बिल्ट पैकेज होता है डिजाइन पैकेज होता है आपको अपने स्टोर डिजाइन करने के लिए इन स्टोर अ मज्देश करनेंों और आपको सबसे रहने के सबस्क्राइग से लिए और आपको प्रेकज प्रोंप्राफ के बाल पर इससे हैं किस तरह यह काम करेंगा तो हम आ चुके हैं लैप्टॉप स्क्रीन के उपर यहां पर देखें हमें ऑप्षिन मिल जाता है थीम्स की तो सबसे पहले मैं आपको बताता है चलूँ कि free themes क्या होता है और paid themes क्या होते हैं basically free themes वो होते हैं जो आपको free of cost मिल जाते हैं Shopify का store के अंदर ही let's suppose अगर मैं यहां पर add theme करूं तो visit theme store पर मैं click करूं तो यहां पर देखें हमारे पास different themes का options आ जाएगा और यहां पर देखें हमारे पास options available है free themes के तो यहां पर देखें काफी सारे options जो है वो free theme के हमारे पास available और यह Shopify का अपना store है जहां से आप premium themes buy कर सकते हैं यहां पर देखें यह free theme है similarly यहां पर देखें यह free theme है यह paid theme है तो different requirements के मताबिक theme जो है वो use कर सकते हैं तो free और paid theme के अंदर फर्क क्या होता है free theme के अंदर basically limited options होते है customization के भी और designing भी उसके limited होती है आप जादा extended उसको customize नहीं कर सकते हैं on the other end जो paid themes होते हैं उनको आप customize कर सकते हैं और उनके अंदर अच्छी बहुत जादा functionalities होती है जैसे अब आपको paid theme लेना है तो आप कहां से लेंगे यहां से आप जैसे view all theme करेंगे तो यहां काफ सारे themes आपको नजर आ जाएंगे जो के paid होंगे आपको buy कर सकते हैं उसके इलावर different market places हैं जहां से आप themes ल लिए तेम फॉरस्ट लेट में टाइप अगीन और यहां पर देखें यहां पर हम शॉपिफाय का कोई भी यहां पर option होना चाहिए जैसे e-commerce यहां पर यहां पर देखें हमारे पास Shopify को option रहा इसके relevant जितनी भी आप से themes मुझूद है यहां पर देखें डिफरेंट themes मुझूद हैं उसके different price हैं यहां से आपको अगर कोई theme आप buy करना चाह रहे हैं बहुत अच्छे outstanding themes यहां पर आपको मिल जाएंगे और economical price के अंदर ल अगर still आपका client या आपको कोई specific theme पसंद है जो के paid है तो आपको buy कर सकते हैं in different marketplaces से right तो आपको हर तरह का theme यहां से मिल जाएगा तो मैंने आपको बता दिया कि free theme किस तरह से आप use करते हैं और paid theme किस तरह से use करते हैं और कौन कोई marketplaces से जहां से आप free या paid theme ले सकते हैं इसके इलावा एक और option है हमारे पास invert to elements यहां इसकी जिस्ट आपको subscription लेनी पड़ेगी और individual theme के buy करने की वज़ाए आपको यहां पर यहां पर देखें अगर मैं cms पर जाओ और shopify पर जाओ तो यहां पर देखें आल्मोस 280 shopify themes available हैं आप इनको सिर्फ एक subscription के अंडर ही सबको download कर सकते हैं on the other hand theme for us के ओपर हर एक single item के लिए आपको अलाइदा से पेकर किसको buy करना पड़ेगा अगर आप यहां इन्वेटो elements से क सब्सक्रिप्शन लेते हैं let's suppose यहां पर आप इसके सब्सक्रिप्शन है 36 16 डॉलर पर मन्त की इसके बाद आप यह सारे रिसोर्स इस यूज कर सकते हैं unlimited download कर सकते हैं और यहां पर देखें Shopify के 280 themes मौजूद हैं और यहां पर जो भी theme आप download करना चाहा है वो download कर सकते हैं तो म और मजी जानते हैं उसके अबाद मिलते एंशालले ने ने लेक्स लेक्शर के अंदर तिल देन कीप लर्निंग कीप एक्स्क्लोरिंग अला आफिस